पंद्रह अगस्त आ रही है। क्या आपने अपने घर पर तिरंगा लहराया, फहराया? मैंने अपने घर पर भी और अपने ऑफिस में भी तिरंगा शान से फहराया है। और इतना ही नहीं, बल्कि मैंने अपने कई साथियों को तिरंगा भेंट भी किया है ताकि वो भी अपने घर पर तिरंगा फहराएं और हर घर तिरंगा अभियान का हिस्सा बने। मुझे लगता है कि ये वक्त है कि हम दिखाएं, लोगों को बताएं, जताएं कि हम देश के तिरंगे से, हम देश की मिट्टी से, हम इस भारत से, भारत भूमि से, भारत मां से कितना प्यार करते हैं। आज मौका है, वक्त है ये बताने का, जताने का और शान से तिरंगा फहराने का। बड़ी अजीब सी बात है कि कुछ लोग इस हर घर तिरंगा अभियान का भी विरोध कर रहे हैं, इसमें मीन मेख निकाल रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि ये भाजपा वाले, ये संघ वाले कौन होते हैं जो ये कहें कि भाई हमें अपने घर पे तिरंगा फहराना है। ये भाजपा संघ वाले तो वो लोग हैं जिन्होंने बावन साल तक अपने कार्यालय पर, अपने मुख्यालय पर तिरंगा नहीं फहराया था। ये लोग तो देशद्रोही हैं और ये हमें बताएंगे कि हमें तिरंगा फहराना है। बड़ी अजीब सी बात है, बड़ी, बड़ा सुनकर बड़ा अजीब सा, विचित्र सा एहसास हो रहा है कि तिरंगे का भी विरोध हो सकता है इस देश में, तिरंगे को लेकर भी राजनीति हो सकती है इस देश में। मैं हैरान हूं और हैरान भी हूं, परेशान भी हूं। भला इसमें राजनीति करने की कौन सी बात है? किसने कब क्या किया, क्या नहीं किया, भूल जाइए। आज वक्त है शान से तिरंगा फहराइए, क्योंकि भारत की आजादी का ये अमृत महोत्सव वर्ष है। मैं अपने ऑफिस में हमेशा तिरंगा लगा कर रखता हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि तिरंगा इसलिए होता है, उसको लहराया जाए, फहराया जाए। कुछ लोग कह रहे हैं तिरंगा हम अपने घर पे क्यों लगाएं, देशभक्ति क्या बताने जताने की चीज है। लेकिन मुझे लगता है कि अगर आपके मन में देश से प्यार है तो उसे बताने में, जताने में हर्ज क्या है। जब आप सिनेमा घर में जाते हैं ना, और जब हीरोइन किसी हीरो को बोलती है कि अगर तुम्हें प्यार है तो उसको बताओ, जताओ, तब तो आप बहुत तालियां पीटते हैं कि हाँ हमें प्यार है तो हमें बताना चाहिए, I love you बोल देना चाहिए। लेकिन अगर देश से प्यार है तो उसे बोलने में कोई शर्मिंदगी का एहसास होता है आपको? अगर होता है तो क्यों होता है? क्या आप किसी को बोलते नहीं कि मैं आपसे प्यार करता हूं? जिससे आप प्यार करते हैं क्या उसे जताते नहीं? जब जताते हैं तो फिर भारत के प्रति जो आपका प्यार है उसे बताने में, जताने में क्या हर्ज है? ये झंडा जेब में रखने के लिए नहीं है कि आप फोल्ड कर लें और जेब में रख लें। झंडा होता ही है लहराने के लिए, फहराने के लिए।
और अब अगर झंडे का जो पूरा नियम है, उनको बदल दिया गया, उसमें बदलाव किए गए हैं, ताकि हर घर, हर व्यक्ति आसानी से तिरंगे को फहरा सके तो उसमें अपनी हिस्सेदारी दिखाइए, उसमें शामिल हो जाइए। मीन मेख मत निकालिए, ये मत बगाइए कि देशभक्ति मेरे दिल में है, मैं क्यों दिखाऊं। प्यार, आदर, सम्मान ये आपके दिल में हो सकता है, किसी के लिए भी हो सकता है, लेकिन इसको बताया भी जाता है, जताया भी जाता है। और ऐसा आप लोग भी करते हैं तो फिर अगर हम अपने से बड़ों के प्रति आदर दिखाते हैं, जिनसे प्यार करते हैं, उनके प्रति प्यार को प्रकट करते हैं, प्यार जताते हैं, तो भला देश से और तिरंगे से प्यार और जो सम्मान है उसे बताने में, जताने में क्या हर्ज है। ये मौका है, अपने घर पर शान से तिरंगा लहराइए। ये शर्म की बात नहीं है, ये गर्व की बात है। जो आज़ादी हमें मिली है, उस आज़ादी के लिए बहुत से लोगों ने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया। और उन्होंने अपना सर्वस्व इसलिए न्यौछावर किया क्योंकि वो भी चाहते थे कि भारत के ऊपर यूनियन जैक नहीं बल्कि ये तिरंगा लहराए, तिरंगा फहरे। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, यही भाव था ना। तो फिर जब इस भाव से हमें आज़ादी दिलाने वाले शहीद हो गए, तो इसी भाव के साथ हम क्या अपने घर पर तिरंगा नहीं फहरा सकते? तो कृपया करके आइए, आगे बढ़िए, अपना प्यार बताइए, जताइए और शान से अपने घर के ऊपर तिरंगा लहराइए। jaihind, वंदे मातरम।